नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम स्टार्ट करते हैं Competition Community के इस यूट्यूब चैनल पर कंपटीशन एग्जाम के लिए एक ऐसी कॉम्पिटिटिव सीरीज जो आपको आपके उन महत्वपूर्ण सब्जेक्ट जो science and technology, environment, physics, chemistry, bio से रिलेटेड हैं, उन सभी से रिलेटेड सभी टाइप के एमसीक्यूज, पास्ट ईयर के पूछे गए क्वेश्चंस, चाहे वो प्रीलिम्स हो, मेंस हो, एवं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और उससे रिलेटेड कंसेप्ट, इन सभी का एक बेहतरीन कलेक्शन इस प्लेटफॉर्म पे मिलेगा, जहां पर हम बहुत सारे निमोनिक्स, बहुत सारे ट्रिक्स, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स को भी जान सकेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। सो, बिना लेट किए हुए आइए आज का हमारा पहला सेशन का शुभारंभ करते हैं इस कॉम्पिटिटिव साइंस में, जिसका, अ, बेसिक ऑब्जेक्टिव होगा कि आप जनरल साइंस यानी physics, chemistry, bio, environment and science and technology से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण फैक्ट को इनोवेटिव तरीके से, बहुत ही ट्रिकी मेथड से, बहुत ही, आ, लाइक कहना चाहिए डिफरेंट टाइप के मल्टी डायमेंशनल अप्रोच के साथ समझ सकें, ताकि आप अपने एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर पाएं। तो हमारा ऑब्जेक्टिव रहेगा कि आप अपने लक्ष्य को भेद सकें। दैट मीन्स व्हाट, कि आप पूरी तरह से इस सेशन को एंजॉय करेंगे एग्जाम स्पेसिफिक, जहां पर कुछ सेशन इंफॉर्मेटिव होगा, कुछ बहुत ही फनी होगा, कुछ बहुत ही ट्रिकी मेथड से होगा और बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एक्सपेरिमेंट इस सेशन में हम करने वाले हैं, जिसमें कि आज पहला और एक बहुत ही इजी टाइप का लेक्चर हम स्टार्ट कर रहे हैं जो बेसिकली जो है इंफॉर्मेटिव है। बहुत सारे इसमें कंटेंट भरे होंगे, इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी कुछ समझने वाली बातें नहीं होंगी, बट फिर भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको याद रखना होगा कि कोई भी टॉपिक में बहुत सारे ऐसे आप फैक्ट्स, बहुत सारे ऐसे मिक्सचर हो सकते हैं जिसमें कि ट्रिक्स हो सकता है, एमसीक्यू हो सकता है, इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकता है, मोटिवेशन हो सकते हैं। ये कॉम्पिटिटिव साइंस, साइंस जो है पूरी सभी चीजों से क्या है, इंपावर्ड है। सो बिना लेट किए हुए आइए स्टार्ट करते हैं आज हमारा पहला सेशन। वो क्या है, भारत के महत्वपूर्ण विज्ञान के पुरस्कार। तो विज्ञान के महत्वपूर्ण पुरस्कार, important award and prizes related to science sector, जिसमें कि हम स्टार्ट करें आज का सेशन, जिससे पहले आपको थोड़ा सा मोटिवेट होना पड़ेगा। इनको जानते ही हैं, एक बहुत बड़ी शख्सियत है। इनके हार्डवर्क को आप हमेशा फॉलो कर सकते हैं कि कितना हार्डवर्क करते थे ताकि वो उस वर्ल्ड रिकॉर्ड को बना पाए। यहां पर वो कहते हैं, stop waiting for things to happen, stop waiting for things to happen, go out and make them happen. आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए और आप कुछ नया करिए और सक्सेस को क्रिएट करिए। जैसा कि उसेन बोल्ट ने कहा था, चीजों को होने के लिए मत छोड़िए, अब कंफर्ट जोन से बाहर आइए और फाइनली उसे क्या है, रियलिस्टिक फॉर्म में कन्वर्ट करिए। यही कह रहे हैं मेक देम हैपन। नाउ इस मोटिवेशन के बाद चलिए आज का हमारा जो सेशन है भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कुछ ऐसे अवार्ड एंड प्राइजेस दिए जाते हैं, बट ग्लोबल सिनेरियो में भी देखते हैं, जैसे दुनिया का सबसे बड़ा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का जो प्राइस है वो है नोबेल प्राइज, हर किसी को पता है। अब नोबेल प्राइज के बारे में पहले देखेंगे, फिर डिफरेंट टाइप के अलग-अलग जो आपके प्राइजेस एंड अवार्ड है इनको भी हम पढ़ने वाले हैं, जो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ पे हर चीज़ों को आप लोग को देखना है बहुत ही एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि आप एग्जाम में सभी टाइप के अप्रोच को आसानी से सॉल्व कर सकें। आइए स्टार्ट करते हैं आज का पहला slide, that is about the Nobel prize. Nobel prize दुनिया में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर में दिया जाने वाला सबसे बड़ा प्राइज है। और इस नोबेल प्राइज के जानने से पहले आप इनके बारे में जरूर जानिए। ये है अल्फ्रेड नोबेल। अल्फ्रेड नोबेल की याद में ही प्रतिवर्ष क्या है, नोबेल प्राइज दिया जाता है 10 दिसंबर को इनके बर्थडे के अवसर पर। और ये नोबेल प्राइज को यदि हम समझें तो इस नोबेल अल्फ्रेड नोबेल साहब को पहले जानिए। अल्फ्रेड नोबेल साहब ने सबसे पहले डायनामाइट का आविष्कार किया था, इन्वेंट किया था। और ये डायनामाइट वास्तव में क्या है, एक एक्सप्लोजिव या विस्फोटक है। जब पहली बार इस प्रकार का एक्सप्लोजिव या विस्फोटक बनाया इन्होंने, उसके बाद ये बहुत रिच हो गए और अपनी धनराशि को इन्होंने बाद में दान किया और उसी के ब्याज के, उसी के इंटरेस्ट के पैसे से प्रतिवर्ष क्या है, नोबेल प्राइज दिया जाता है। और एवरी ईयर 10 दिसंबर को ही ये दिया जाता है। अबाउट लाइक नोबेल प्राइज में अगला फैक्ट जो देखते हैं किन सेक्टर में दिया जाता है, तो छह महत्वपूर्ण सेक्टर में दिया जाता है। वो छह सेक्टर सबसे पहले देखते हैं मेडिसिन, मेडिसिन या फिजियोलॉजी, इसे बायोलॉजी हम कह सकते हैं। उसके बाद देखते हैं आपका फिजिक्स यानी भौतिक विज्ञान, केमिस्ट्री, उसके बाद देखते हैं लिटरेचर, लिटरेचर के बाद देखते हैं पीस यानी शांति, और उसके बाद देखते हैं इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र को बहुत बाद में आखिरी में शामिल किया गया था, शुरुआत में ये जो सेक्टर थे इनमें नोबेल प्राइज दिया जा रहा था। याद रखना ये छह सेक्टर में एकमात्र ऐसा सेक्टर है पीस यानी शांति, जिस इसी सेक्टर में क्या है, किसी आप ऑर्गेनाइजेशन को, किसी संस्था को क्या कर सकते हैं, नोबेल प्राइज दे सकते हैं। बाकी सभी में किसी व्यक्ति विशेष को ही दिया जा सकता है आपका नोबेल प्राइज। नोबेल प्राइज में याद रखना होगा एक और महत्वपूर्ण बात कि जब हम यहां पे देखते हैं मैक्सिमम तीन लोगों को ही नोबेल प्राइज दिया जा सकता है एक बार में, ठीक है। पीस के केस में मैंने कहा कोई ऑर्गेनाइजेशन या संस्था हो सकती है, बाकी के केस में मैंने कहा एक बार में केवल तीन व्यक्तियों को ही दिया जा सकता है। Is it clear? Now आगे हम बात करते हैं नोबेल प्राइज जो है एवरी ईयर अक्टूबर मंथ में जनरली इसका डिक्लेयर डिक्लेरेशन कर दिया जाता है फर्स्ट वीक से ही, बट इसको 10 दिसंबर को ही दिया जाता है नोबेल प्राइज को। इसमें आप लोग को याद रखनी है कि जैसे कि 10 दिसंबर को स्टॉकहोम स्वीडन में, स्टॉकहोम स्वीडन में क्या है, ये सभी प्राइजेस दिए जाते हैं एकमात्र को छोड़ के। वो कौन सा है? वो है आपका शांति। शांति कहां दिया जाता है? पीस के सेक्टर में ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है सेम डे को। तो 10 दिसंबर को इस पीस को छोड़ के बाकी सभी को क्या किया जाता है, स्टॉकहोम स्वीडन में क्या है आपका नोबेल प्राइज दिया जाता है। और बाकी पीस को, शांति को केवल क्या है आपको दिया जाता है, दैट इज आपके ओस्लो आपके स्वीडन में, नॉर्वे में, ठीक है। तो ये बातें क्लियर हो गई। अच्छा, कौन देते हैं? तो फिजिक्स जो देता है Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा दिया जाता है। ये सब क्या है, एक क्या है ओवरऑल कहना चाहिए एक बड़ी जो है यहाँ पे ट्रस्ट है जिसके अंदर जो है आपके Royal Swedish Academy of Sciences हैं और इनके द्वारा फिजिक्स के सेक्टर का दिया जाता है। जब हम बात करते हैं केमिस्ट्री के सेक्टर का तो Royal Swedish Academy of Sciences, मतलब ये और ये दोनों साथ में कौन देता है, फिजिक्स और केमिस्ट्री को Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा दिया जाता है। फिजियोलॉजी या चिकित्सा के द्वारा वो किनके द्वारा दिया जाता है, Karolinska Institute of Nobel Assembly के द्वारा दिया जाता है। Is it clear? Now साहित्य को भी किसके द्वारा दिया जाता है, रॉयल स्वीडिश एकेडमी के द्वारा किया जाता है। लेकिन मैंने कहा था पीस के बारे में, पीस के बारे में यानी शांति के बारे में, तो नॉर्वे की नोबेल कमेटी के द्वारा इसे दिया जाता है। Now come to the part economics. तो इकोनॉमिक्स स्वीडन के सेंट्रल बैंक जिसे स्वेरिजेस रिक्स बैंक कहा जाता है, उनके द्वारा ये क्या है स्थापित किया गया है, रॉयल स्वीडिश एकेडमी के हाथों इनको दिया जाता है। तो इस प्रकार अलग-अलग जो है सेक्टर हैं जिनके, जिनके द्वारा नोबेल प्राइज दिया जाता है और याद रखना ये छह महत्वपूर्ण सेक्टर में दिया जाता है। अब यहां पर वैसे तो देखा जाए 2022 के नोबेल प्राइज को हमको कवर करना चाहिए, बट ये हम जुलाई मंथ में ये सेशन कर रहे हैं और जस्ट दो महीने बाद माने अगस्त सितंबर के बाद अक्टूबर आ जाएगा, उसके बाद नया डिक्लेरेशन हो जाएगा, तब ये एग्जाम स्पेसिफिक उतना रेलेवेंट नहीं रहेगा। फिर भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 2022 के सभी नोबेल लॉरेट के नाम मैं यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन कर दूंगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। कम टू द पार्ट कि यदि मैं ये कहूंगा ये छह महत्वपूर्ण सेक्टर में दिया जाता है नोबेल प्राइज, तो भारत से कौन-कौन से ऐसे नोबेल लॉरेट हैं, यानी कि कौन-कौन से नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, इनका नाम आप जरूर याद रखें। 10 ऐसे व्यक्तियों को अब तक नोबेल प्राइज दिया जा चुका है। जैसे कि भारत के फर्स्ट नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है, तो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, जिनको क्या है उनकी काव्य कृति फेमस गीतांजलि के लिए दिया गया था। तो ऐसी पूरी मैं लिस्टिंग अभी आपको करवाने वाला हूं, बिल्कुल आपको इसको समझना है। तो फर्स्ट आपको तीन चीजें का फर्स्ट याद रखना है। पहला कि first Nobel laureate of India कौन है, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर फॉर गीतांजलि। उसके बाद दूसरा, फर्स्ट ऐसे कौन से साइंटिस्ट हैं, कौन से ऐसे विज्ञान के आ, मतलब साइंटिस्ट है, वैज्ञानिक हैं जिनको क्या है नोबेल प्राइज मिला था, तो उनका नाम है डॉक्टर सीवी रमन, जिनको आपको बताना होगा, याद रखना होगा 28 फरवरी 28 फेब 1930 को उनकी रमन इफेक्ट और रमन स्कैटरिंग यानी रमन प्रकीर्णन और रमन प्रभाव के कारण उस महत्वपूर्ण जो योगदान के लिए आपको फिजिक्स के सेक्टर में नोबेल प्राइज दिया गया था। तो ये फर्स्ट साइंटिस्ट थे।
और गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर तो क्या है, लिटरेचर के सेक्टर में दिया जाता है, ठीक है, तो लिटरेचर के सेक्टर में दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर हमने इसको कवर किया हुआ है, ये डिफरेंट अलग-अलग जो सेक्टर है इसमें लिटरेचर वाला सेक्टर जो है गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का था, ठीक है। Now come to the part कि दो चीजें समझ में आ गई। तीसरी चीज, कौन सी ऐसी महिला है जिनको first time Nobel prize prize मिला था, तो वो है मदर टेरेसा, जो एक महान आत्मा भी उनको कहा जाता है, क्योंकि मानवता की ऐसी सेवा शायद ही इस प्लेनेट में कोई किया होगा, ठीक है। आप उनके बारे में जानिए समझिए तो आपको बहुत कुछ नया मालूम होगा। तो इसलिए मैं सीधा बात करता हूं अब भारत के जितने भी नोबेल लॉरेट को, जिसको आपको याद रखना होगा, और मैं आपको इसको कुछ मेथड के थ्रू यहां पे समझाने का प्रयास करता हूं। पहले आप सेपरेट कर लीजिए प्योर साइंस बैकग्राउंड वालों को। तो पहले मैंने कहा था कौन है, डॉक्टर सी वी रमन। तो डॉक्टर सी वी रमन को सबसे पहले यहाँ पे सेपरेट कर लीजिए ताकि आपकी चीजें पूरी तरह से क्लियर हो जाएं। तो डॉक्टर सी वी रमन 1930 में रमन स्कैटरिंग और रमन इफेक्ट के लिए उनको नोबेल प्राइज मिला था। उसके बाद देखते हैं आपके हरगोविंद खुराना, एच जी खुराना, इनके बारे में कहा जाता है कि ये जीर्णता यानी कि मतलब जो बुढ़ापा आता है उसको रोकने के लिए इनके पास क्या है, ऐसी चीजें इन्होंने खोज कर लिया था बुढ़ापा को रोकने के लिए। सोचिए आप कितने साल तक जवान हो सकते हो, लंबे समय तक हो सकते थे, ऐसी खोज इन्होंने कर ली थी। और ये बेसिकली जेनेटिक कोड, आनुवांशिक कोड और प्रोटीन सिंथेसिस में इनका क्या है, इनका कंट्रीब्यूशन है, इनका योगदान है। Is it clear? Now next part, that is again हम चलते हैं 1983। पहले हम साइंस वालों को सेपरेट कर रहे हैं, ठीक है, दैट इज सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। देखो यहां से जब आप स्टार जाएंगे, यानी कि जब आप तारे तक जाएंगे, जैसे सूर्य भी एक प्रकार का स्टार यानी तारा है, तो उनकी दूरी को मापने के लिए अलग-अलग जो है यूनिट यूज किए जाते हैं। तो अलग-अलग यूनिट यूज किए जाते हैं, तो उसमें एक यूनिट होती है जैसे लाइट ईयर यानी प्रकाश वर्ष, जैसे कि पारसेक जो आपकी दूरी का सबसे बड़ा मात्रक है, डिस्टेंस का सबसे बड़ा मात्रक है। और वैसे ही बात करते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट यानी खगोलीय मात्रक। ये तीन चीजें होती हैं। तो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर ने कहा था, बताया था स्टार की संरचना और डेवलपमेंट के लिए और उसमें दूरी ज्ञात करने के लिए भी इन्होंने चीजें जो है उन्होंने डिस्कवर किया था। चंद्रशेखर नियतांक यानी चंद्रशेखर कांस्टेंट इन्होंने डिस्कवर किया था, जो द्रव्यमान यानी मास का सबसे बड़ा क्या है आपका यूनिट है। चंद्रशेखर कांस्टेंट जरूर याद रखना। तो ये बेसिकली इनका कंट्रीब्यूशन था। नेक्स्ट पार्ट सीधा हम देखते हैं 2009। 2009 में वेंकट रमन रामकृष्णन, जिन्होंने राइबोसोम्स, राइबोसोम्स क्या है, एक सेल ऑर्गेनेल है, एक कोशिका का अंग है जिसमें कि आपके प्रोटीन सिंथेसिस यानी कि प्रोटीन का निर्माण होता है, ठीक है। दो प्रकार के प्रोटीन होते हैं, एक हमारे बॉडी में जो है कंस्ट्रक्ट होता है, बनता है, और एक बाहर से हम खाते हैं, वो उससे प्रोटीन आपको प्राप्त होती है। वो बाद में हम कभी डिस्कस करेंगे, एमिनो एसिड की पेयरिंग होती है, बट यहाँ पर राइबोसोम का स्ट्रक्चर उनके कार्य के लिए, उनके जो है फंक्शन के लिए डॉक्टर वेंकट रमन रामकृष्णन को 2009 में नोबेल प्राइज मिला था।
उसके बाद देखते हैं आपका ये पूरा का पूरा कवर हो जाता है। तो वन टू थ्री फोर केवल चार लोगों को ही ऐसे क्या है साइंस के सेक्टर में नोबेल प्राइज मिला हुआ है। नाउ स्टार्टिंग में बाकी चीज देखते हैं। उन्नीस सौ तेरह को मैंने कहा था गीतांजलि के लिए नोबेल प्राइज मिला था गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर को। इसके बाद देखते हैं मदर टेरेसा, जिन्होंने मानवता की सेवा की, इसके लिए पीस के सेक्टर में, शांति के सेक्टर में इनको नोबेल प्राइज मिला हुआ था। ठीक है, देन आफ्टर हम बात करते हैं आपके अमर्त्य सेन, जिन्होंने वेलफेयर इकोनॉमिक्स के बारे में कंसेप्ट दिया था, उनके कंट्रीब्यूशन के लिए अमर्त्य सेन को नोबेल प्राइज मिला था। नेक्स्ट वी एस नायपाल, जिनका एक लिटरेचर, एक साहित्य के लिए, जिसमें कि लोगों को दबे हुए इतिहास की उपस्थिति को देखने के लिए मजबूर करने वाले कार्यों में एकजुट अवधारणात्मक कथा और अविनाशी जांच के लिए एक, एक लिटरेचर का कंटेंट है ये, बेसिकली इसको याद ना भी करें चलेगा। तो लिटरेचर के लिए इनको क्या है आपको वी एस नायपाल सर को जो है नोबेल प्राइज टू थाउजेंड वन में मिला था। नाउ इसे मत भूलिएगा कभी, ये कैलाश सत्यार्थी साहब हैं जिन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन चलाया था कि बच्चों को उनके लाइक अधिकारों के लिए, उनके शिक्षा और बाकी सभी चीज़ों के लिए उनको जो है उनको लाइक उनके राइट अधिकार के लिए उन्होंने लड़ा था, बचपन बचाओ आंदोलन। और कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई जो पाकिस्तान से हैं, उनको साथ में क्या है नोबेल का नोबेल प्राइज मिला था, जो बेसिकली कौन से सेक्टर में, पीस, नोबेल शांति पुरस्कार मिला था। तो ये बात जरूर याद रखना, बच्चों को उनके अधिकार एवं उनके शिक्षा के, के लिए ये अधिकार, ये जो है उन्होंने आपका जो है आंदोलन चलाया था, बचपन बचाओ आंदोलन, जरूर याद रखें। अभिजीत बनर्जी रिसेंटली इनको क्या है नोबेल प्राइज मिला इकोनॉमिक के सेक्टर में। इन्होंने बताया कि ग्लोबल पावर्टी को कैसे हम इरेडिकेट कर सकते हैं, कैसे खत्म कर सकते हैं बाय यूजिंग डिफरेंट एक्सपेरिमेंटल, ऐसी लाइक कुछ एक्सपेरिमेंट करके। तो प्रयोगात्मक दृष्टिकोण के आधार पर कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट करके हम ग्लोबल जो है पावर्टी को रिमूव कर सकते हैं, हटा सकते हैं। तो this is all about your Nobel laureate of India. तो ये जरूर याद रखना, ये स्टैटिक हो गया है, अब इसको बार-बार अपडेट करने की आवश्यकता नहीं है, केवल नए नए एडिशन होगा तो उसको ऐड करते चलिएगा। नाउ अभी दो हज़ार तेईस का जब नोबेल पुरस्कार आएगा तो उसको मैं फिर से सेपरेटली उसे कवर कराऊंगा। दो हज़ार बाईस का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा लिखा हुआ मिलेगा, क्योंकि अब दो महीने बाद कोई इसी एग्जाम के लिए आप रेलेवेंट नहीं होगा, केवल दो हज़ार तेईस वाला ही इंपॉर्टेंट होगा। नाउ नेक्स्ट पार्ट देखते हैं कि इस महान शख्सियत के बारे में आप जानिए, ये कौन है, डॉक्टर शांति स्वरूप भटनागर। आपको एक बात बताऊं कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी के सेक्टर में भारत का जो हाईएस्ट अवार्ड है, सबसे बड़ा जो अवार्ड है, प्राइज है, पुरस्कार है, वो क्या है? शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार है। कौन है ये व्यक्ति? ये, ये महान scientist, renowned Indian scientist doctor Shanti Swarup Bhatnagar सबसे पहले ब्रिटिश इंडिया में नाइनटीन फोर्टी टू में council of scientific and industrial research, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद।
की फाउंडेशन रखते हैं। पंडित नेहरू उस समय उनको लाइक हेल्प करते हैं क्योंकि आ, वो फ्रीडम फाइटर थे, तो उनका क्या है ओवरऑल देखा जाए ब्रिटिशर्स के साथ अच्छी बॉन्डिंग था। तो उस समय council of scientific and industrial research CSIR की स्थापना करती है। ये क्या है? ये आज भी 2023 में भी भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सबसे बिगेस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, यानी विज्ञान और प्रौद्योगिकी का सबसे बड़ी संस्था है। तो ये CSIR की स्थापना उस जमाने में 1942 में किए थे डॉक्टर भटनागर और नेहरू, इसलिए इनको भटनागर नेहरू इफेक्ट कहा जाता है। आपको नेशनल लेवल के एग्जाम में इसे पूछा भी जाता है, ठीक है, याद रखना। तो जैसे नोबेल प्राइज छह सेक्टर में दिया जाता है, तो यहाँ पे देख रहे हैं ये सेवन सेक्टर में दिया जाता है। इसे याद रखना बहुत आसान है। देखो इमेजिन करिए आप क्लास टेंथ में थे, इलेवेंथ में आपके पास ऑप्शन आया कि आपको कौन सा सब्जेक्ट चूज करना है, तो आप कंफ्यूज हो गए कि क्या करना है, मैथ्स लूं बायो लूं। थोड़े समय के लिए मानिए आप मैथ्स भी ले रहे हैं और बायो भी ले रहे हैं, चलो उसी निमोनिक्स को यूज करो। आपने बायो लिया, फिजिक्स भी लिया, केमिस्ट्री लिया, तीनों तो लेना ही पड़ता है साथ में। इसके बाद आपने क्या किया, मैथ्स भी ले लिया। मतलब टेंथ के बाद सब्जेक्ट चूज करने वाली बात आई तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री से पढ़ना ही पड़ता है, मैथ्स और बायो दोनों को ले लिए, तो चार आपको याद हो गया। अगर आप अगर आप बायो लिए थे तो बायो लिए थे तो क्या बनोगे, आप डॉक्टर बनोगे, तो मेडिसिन आ गया, मेडिकल साइंस आ गया। और अगर आप मैथ्स लेते तो क्या बनते, इंजीनियर बनते, तो इंजीनियरिंग हो गया, खत्म। आपके छह चीजें याद हो गई, इसमें कौन सी बड़ी बात है। नाउ आखिरी वाला जो आता है वो डिफरेंट सेक्टर को एक साथ मर्ज कर दिया गया है, जिसमें earth science, environmental science, ocean science और प्लेनेटरी साइंस, इस सबको एक मान लिया गया है और इस सेक्टर में क्या है आपका अगला प्राइस दिया जाता है, ठीक है। तो ये सात सेक्टर हैं, एवरी ईयर दिया जाता है, जैसे नोबेल प्राइज एवरी ईयर दिया जाता है, इसे शांति स्वरूप भटनागर प्राइज भी एवरी ईयर दिया जाता है। ये भारत में साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सबसे बड़ी लाइक कहना चाहिए प्राइज है। Is it clear? Now आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट जो देख रहे हैं कि ये है आपका फील्ड मेडल। देखिए फ्रेंड्स, मैं उन चीजों को बिल्कुल गहराई से बताऊंगा जो एग्जाम के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां पर ये वनडे एग्जाम के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं पूरा वनडे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसे आगे मूव करते हुए चल रहा हूं, क्योंकि हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है एग्जाम में ज्यादा स्कोर करना। नाउ ये आपका फील्ड मेडल है। तो फील्ड मेडल क्या है? मैथमेटिक्स के सेक्टर में दिया जाने वाला एक प्रकार का नोबेल प्राइज कह सकते हैं आप, यानी कि मैथमेटिक्स के सेक्टर का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, सबसे शीर्ष या सबसे बड़ा जो है प्राइज है, इसे कहा जाता है फील्ड मेडल। कौन देता है फील्ड मेडल? इसे दिया जाता है इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनिट, जो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। एवरी फोर ईयर में दिया जाता है, इसे जरूर याद रखें, एवरी फोर ईयर में दिया जाता है और मैथमेटिशियंस को दिया जाता है जिनकी उम्र चालीस साल या उसके अंदर हो, ठीक है, ये बातें ध्यान रखना। और करीब क्या है इसमें नौ लाख की राशि जो है दी जाती है। नाउ नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, that is about the Abel prize. तो फील्ड मेडल और एबेल प्राइज दोनों अलग-अलग चीजें हैं, याद रखना। एबेल प्राइज भी मैथमेटिक्स के सेक्टर में दिया जाने वाला एक काफी प्रेस्टीजियस अवार्ड है, जिसमें कि हम देखते हैं।
नील्स हेनरिक एबल जो एक नॉर्वेजियन क्या है मैथमेटिशियन थे, वो उनका जो है मैथमेटिक्स के सेक्टर में बहुत बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन आगे माना जाता है, क्योंकि बहुत सारे उन्होंने ब्रांचेस के डेवलपमेंट में बहुत बड़ा योगदान दिया था। नाउ कि नॉर्वेजियन गवर्नमेंट ने 2002 में ये लाइक अवार्ड या प्राइजेस जो है स्टार्ट किया, और जो एवरी ईयर किनके द्वारा दिया जाता है एबेल प्राइज, तो Norwegian Academy of Sciences and Letters के द्वारा दिया जाता है। ध्यान रखना, इधर मैंने कहा कि आपका फील्ड मेडल किसके द्वारा दिया जाता है, इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा दिया जाता है। ये आपके, आपके उसमें भी आएगा, जो आपका रामानुजन प्राइज में भी आएगा, ठीक है। तो इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा फील्ड मेडल, और जबकि नॉर्वेजियन गवर्नमेंट के Norwegian Academy of Science and Letters के द्वारा आपके एबेल प्राइज दिया जाता है, जिसमें कि 7.5 मिलियन नॉर्वेजियन क्रोनर दिया जाता है, ठीक है, ये याद रखना। तो फील्ड मेडल और आपका क्या है, आपका दैट इज एबेल प्राइज, दो बड़े बड़े मैथमेटिक्स के अवार्ड एंड प्राइजेस हो गए। नाउ यहाँ पे दो महत्वपूर्ण नाम आपको याद रखना है, हो सकता है आप इसमें कंफ्यूज हो। एक है रामानुजन अवार्ड और एक है Ramanujan prize, both are different thing, दोनों अलग अलग चीजें हैं। अगर हम इसे नहीं जानते तो मिक्सड अप कर देते। देखिए मैं बता रहा हूं पहले रामानुजन प्राइज के बारे में। ये क्या है, केवल इसके लिए टर्म एंड कंडीशन ये है कि कंट्री डेवलपिंग नेशन से होने चाहिए, मतलब कोई भी इसमें जो प्राइज विनर होगा वो डेवलपिंग नेशन से होना चाहिए, मतलब डेवलप नेशन का होगा तो वैसे ही डिस्क्वालीफाई हो गया। और दूसरा, उसकी उम्र जो है 45 वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है। यहां पे समझ जाना आप लोग, विकासशील देश से होना चाहिए, यंग मैथमेटिशियन को दिया जाता है और केवल 45 ईयर से नीचे वालों को दिया जाता है। अब ये देता कौन है, ये देता कौन है, ये बात भी आपके लिए मैटर है। आ, श्रीनिवास रामानुजन सर के बारे में जानते हैं, इनके बारे में एक सेपरेट मैं सेशन भी लेकर आऊंगा, क्योंकि CGPSC में पेपर नंबर 4 पार्ट 2 में कुछ फेमस मैथमेटिशियन और बाकी साइंटिस्ट के बारे में पूछा गया है, दिया हुआ है कंटेंट, तो इसको मैं सीरीज में डेफिनेटली शामिल करूंगा नियर फ्यूचर में। बट श्रीनिवास रामानुजन के बारे में याद रखना, चेन्नई के, चेन्नई के पास एक जगह है इरोड, वहां पर ये जन्मे थे। ओनली 32 इयर्स में इनकी क्या है डेथ हो गई, लेकिन उस 32 साल के जीवन अवधि में इन्होंने इतना बड़ा बड़ा चीज हासिल किया, इनको इनके बारे में कहा जाता है the man who know infinitive, यानी कि ये वो व्यक्ति थे जो क्या है अनंत को जानते थे, ठीक है। तो यहां पर ये नोबेल प्राइज जो है, ये, ये जो आपका रामानुजन प्राइज जो है, ठीक है, रामानुजन प्राइज दिया जाता है अब्दुल सलाम। देखो अब्दुल कलाम नहीं कह रहा हूं मैं, अब्दुल सलाम है ये। ये कौन है, एक पाकिस्तानी मूल के क्या है, एक फिजिसिस्ट है, एक भौतिकविद है, जो क्या है उनका योगदान भी है। इनको नो, ये 1964 में इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। तो अब्दुल सलाम, Abdus Salam International Centre for Theoretical Physics ICTP के द्वारा बाद में भारत सरकार भी इसमें इन्वॉल्व हुई, department and science and technology, Bharat सरकार बहुत बाद में इन्वॉल्व हुई है, लेकिन शुरुआत में Abdus Salam international centre for theoretical physics और इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा इसे ज्वाइंट रूप से दिया जा रहा था। बाद में भारत सरकार भी इन्वॉल्व हुई और अभी के डेट में कहा जाए तो ये तीनों को आपको जानना है। और ये क्या है, इनकी के द्वारा जो है आपका रामानुजन प्राइज दिया जाता है, अवार्ड नहीं प्राइज दिया जाता है, जिसमें कि पंद्रह हजार अमेरिकी डॉलर क्या है इसमें कैश प्राइज दिया जाता है और अवार्ड दिया जाता है। Now come to the part Ramanujan award. Ramanujan award mathematics के सेक्टर में दिया जाने वाला एक बहुत बड़ा ये भी प्रेस्टिजियस अवार्ड है, जो बेसिकली कौन किन के द्वारा दिया जाता है, तो ये बातें आपको ध्यान रखना है। इसको, इस प्राइज को इस नाम से जाना जाता है, शास्त्र रामानुजन, शास्त्र रामानुजन आपका पुरस्कार या प्राइज है ना, जिसके बारे में हम कहेंगे एक्चुअल में कहा जाए रामानुजन अवार्ड भी इसे कह सकते हैं। इसमें याद रखना है कि इसमें किनके द्वारा दिया जाता है, तो देखो इधर देखो सन्मुखा, इसके बाद ए से क्या आता है आर्ट, एस से क्या आता है साइंस, टी से क्या आता है टेक्नोलॉजी, आर से क्या आता है आपका क्या है आता है आर से रिसर्च और ए से आता है एकेडमी। तो सन्मुखा आर्ट साइंस, उसके बाद technology, research and research and हम कहेंगे यहाँ पे रिसर्च एकेडमी। तो यहाँ पे शास्त्र के द्वारा ये द्वारा ये जो है आपका रामानुजन जो है अवार्ड दिया जाता है। ठीक है, इसमें याद रखना इनका उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है, तो 32 वर्ष और उसके कम आयु वाले व्यक्तियों को दिया जाता है। इधर क्या देखे थे, ये 45 ईयर से कम वालों को दिया जाता है। ठीक है, ये छोटी-छोटी बातें आपको जाननी है क्योंकि ये मिस्टेक कर सकते हैं अदरवाइज आप। ठीक, now come to the next part. Next part यहाँ पे देखते हैं कि इसमें 10,000 क्या अमेरिकी डॉलर दी जाती है, उसमें क्या देखिए 15,000 दी जाती है। एवरी ईयर हम नेशनल मैथमेटिक्स डे कब मनाते हैं, 22 दिसंबर को मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन रामानुजन सर का जो है बर्थडे है। क्लियर हो गया? तो this is about the Ramanujan award and prizes. Next यहां पर बोरलॉग पुरस्कार, आप जानते हैं एक Mexican scientist doctor Norman Borlaug, जिन्होंने, जिन्होंने कि जिनको कहा जाता है फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन। तो father of green revolution Norman Borlaug को उनको जो है पीस के सेक्टर में नोबेल प्राइज भी मिल चुका है, ये बात ध्यान रखना। और यदि बोरलॉग पुरस्कार की बात करें तो बोरलॉग प्राइज जो है इंटर एक फर्टिलाइजर कंपनी है कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड के द्वारा ये दिया जाता है उन साइंटिस्ट को जो एग्रीकल्चर और एनवायरनमेंट के सेक्टर में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंट्रीब्यूशन किए होते हैं। 5 लैक्स की जो है इसमें इनाम की राशि दी जाती है, अवार्ड मनी दी जाती है। जब बात करते हैं हमारे पास आता है कलिंग पुरस्कार। देखो ये कलिंग पुरस्कार के बारे में, Kalinga basically related with Odisha, और यहाँ पे ओडिशा के जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर है बीजू पटनायक, वो कौन है, एक स्वतंत्रता सेनानी भी है, फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं, जो 1971 के वॉर में एक फाइटर प्लेन भी चलाते थे।
ठीक है, तो यहां पर याद रखना कि पाकिस्तान की लड़ाई में भी ये पार्टिसिपेट किए थे, इसलिए पूरी उड़ीसा में क्या है, बीजू पटनायक को बहुत रेस्पेक्ट से देखा जाता है और उनके इस रेस्पेक्ट के कारण ही उन्हीं के जो सन हैं नवीन पटनायक सर जो हैं वो बार बार क्या है कहा, कहा जाता है उनको चीफ मिनिस्टर बनने का अवसर मिला है, क्योंकि जो बड़ा काम किए थे वो बीजू पटनायक सर कर चुके थे। तो आप ये बात महसूस कर सकते हैं कि वो कितना सम्मानित व्यक्ति होंगे, क्योंकि एक फ्रीडम फाइटर भी थे और भारत की लड़ाई में भी पार्टिसिपेट किए थे। एनीवेज, उन्होंने बनाया था, बीजू पटनायक सर ने बनाया था कलिंग फाउंडेशन ट्रस्ट की स्थापना की थी। और कलिंग फाउंडेशन ट्रस्ट की स्थापना जो उन्होंने किया था उसमें एक बड़ी सी धनराशि जो है उन्होंने यूनेस्को को दिया हुआ था। तो केवल कलिंग प्राइज को या कलिंग जो है पुरस्कार को केवल ये नाम से नहीं जाना जाता, बल्कि यूनेस्को कलिंग पुरस्कार नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसमें आ, याद रखना बड़ी जो राशि उनको दी गई थी उसी को जो है एवरी ईयर यूनेस्को के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। डी ब्रॉगली, जिसे हम फिजिक्स में पढ़ते हैं ना, फिजिक्स केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में, तो डी ब्रॉगली, तो डी ब्रॉगली को फर्स्ट जो है 1952 में ये दिया गया था। ठीक है, इज इट क्लियर? चलो अब बात करते हैं आगे। आगे बात करते हैं, हमारे पास दो और ऐसे पुरस्कार हैं जो कभी कभार आपकी current affairs में पूछ दिया जाता है। दैट इज ओम प्रकाश भसीन पुरस्कार। ओम प्रकाश भसीन पुरस्कार क्या है? ओम प्रकाश भसीन फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है साइंस के सेक्टर में एक्स्ट्राऑर्डिनरी वर्क के लिए, और वन लाख की राशि दी जाती है। उसी प्रकार यहाँ पे जीडी बिरला पुरस्कार जो के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है, है ना, इसमें भी देखते हैं कि 50 वर्ष से कम उम्र के साइंटिस्ट को दिया जाता है, इसमें 2.5 लाख की राशि दी जाती है। दैट्स इट, बाकी और कोई काम की चीज नहीं है फिलहाल। चलते हैं दो चीजें और, आई मीन लास्ट चीजें, ये एक और देखो, ये है world food prize. World food prize के बारे में आपको जानना होगा कि ये पुरस्कार विश्व खाद्य पुरस्कार foundation, world food prize foundation के द्वारा एवरी ईयर दिया जाता है और एग्रीकल्चर सेक्टर में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसमें रिसर्च के लिए ये दिया जाता है, विशेष शोध के लिए दिया जाता है। ठीक है, इसे आपके फूड और एग्रीकल्चर के लिए नोबेल पुरस्कार कह सकते हो क्योंकि ये सबसे हाईएस्ट प्राइज है। क्लियर हो गया? Now Indian father of green revolution doctor M S Swaminathan को फर्स्ट टाइम इस अवार्ड को दिया गया था। जब ये अवार्ड पहली बार स्थापित हुआ, पहली बार स्टैब्लिश हुआ, तो इनको डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को दिया गया था। कौन है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन? भारतीय हरित क्रांति के पिता, Indian father of green revolution. क्या जानते हैं उनके बारे में? इनके बारे में ये चीज जरूर जानना कि भारत में जब ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था, कौन से फाइव ईयर प्लान्स के दौरान आया था? बताइए, कमेंट करके बताइए। इस समय कोई फाइव ईयर प्लान नहीं चल रहा था, इस समय हॉलिडे पीरियड था, यानी योजना अवकाश का काल था जो 1967, 68 और 69 को कहा जाता है। इस दौर में Mexican scientist doctor Norman Borlaug and Indian father of green revolution doctor M S Swaminathan दोनों ने वीट के तीन वैरायटी डेवलप की थी, सोनारा 64, लर्मा रोजा और आपके सरबती सोनारा। तो ये तीनों वीट की वैरायटी हाई यील्ड वाली वैरायटी थी, उच्च उत्पादकता वाली क्या है, ये बीज था जिसका हार्वेस्टिंग पीरियड कम, जिसमें कि रोगों से लड़ने की क्षमता ज़्यादा, मतलब रेजिस्टिविटी ज़्यादा थी, और साथ ही साथ कहेंगे कि ये आपके ज़्यादा प्रोडक्शन देती थी पर एकड़। तो उत्तर भारत के कुछ राज्यों में इसे अप्लाई किया गया था। तो 1967-68 से ये शुरुआत माना जाता है, से लेके 1978 तक, ये 10 वर्षों में भारत जो है बहुत बड़ा इसमें चेंजेस देखने को मिलता है। हम फूड ग्रेन की क्राइसिस फेस कर रहे थे हॉलीडे पीरियड में, जब हमको व्हीट इंपोर्ट करना पड़ गया था यूएसए से, और इस 10 वर्ष की अवधि में हमने जो फूड ग्रेन सरप्लस हो गए। क्यों हो गए? क्योंकि हमारे पास फूड ग्रीन रिवॉल्यूशन आ गया, और ग्रीन रिवॉल्यूशन यानी हरित क्रांति, जिसमें कि आपकी गेहूं की पैदावार बहुत ज्यादा बढ़ गई। ठीक है, ये बात जरूर याद रखें। तो ये डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को इस ग्रीन रिवॉल्यूशन के लिए, इनके कंट्रीब्यूशन के लिए क्या है, वर्ल्ड फूड प्राइज दिया गया था, है ना, याद रखिएगा। और साथ ही साथ इस सेशन के अंतिम में ये जरूर बताऊंगा कि डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन एक और बड़े लाइक ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन हैं, नेशनल बायोडाइवर्सिटी बोर्ड चेन्नई, राष्ट्रीय जैव विविधता बोर्ड चेन्नई के क्या हैं, ये चेयरमैन हैं। ठीक है, तो आज के लिए पहला सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज का हमारा पहला सेशन बहुत इंफॉर्मेटिव था। अगले सेशन में मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपको बहुत सारे ट्रिक्स, बहुत सारे निमोनिक्स, बहुत सारे ऐसे फनी मेथड के साथ आपको science, technology, environment, physics, chemistry, bio के उन सभी फैक्ट को आपको कवर कराने वाला हूं, जिसमें आपको बहुत मजा आएगा और आप साइंस को बिल्कुल फनी तरीके से सभी इंपॉर्टेंट पहलुओं को आसानी से समझ सकेंगे, ताकि आप अपने एग्जाम में ज्यादा अच्छा स्कोर कर सकें। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.